Hello friends, welcome to my channel taste Ka Jahan. Dahi vada तो हम सभी को पसंद है, पर इसे बनाने में बड़ी मेहनत लगती है। तो चलिए आज बनाते हैं instantdahivada, जिसे बनाने के लिए ना ही आपको दाल को सोक करना है और ना ही ग्राइंड करना है। ये बहुत ही बेहतरीन बनता है, बिल्कुल इसका टेस्ट दाल वाले दही वड़े के जैसा ही होता है। तो चलिए ले लिया है एक 1 cup Suji एंड हाफ कप दही। अब हम इसमें ऐड कर देंगे 2 टू 3 पिंच हींग एंड salt to taste. सारी चीज़ों को कर लेंगे अच्छे से मिक्स। इसके बाद हम ऐड कर देंगे 2 टेबलस्पून पानी और उसे भी हम अच्छे से मिक्स करके रेस्ट दे देंगे 15 मिनट्स के लिए। इसके बाद हमने लिया है एक बाउल में दही, जिसे हमने फेंट लिया था अच्छे से। अब ऐड कर देंगे 1 टेबलस्पून शुगर एंड ज़ीरा पाउडर। इसे भी हम मिक्स करके जो है साइड में रख देंगे। 15 मिनट्स हो चुके हैं। अब हम ऐड कर देंगे 1/4 टीस्पून Baking soda. इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब चलिए हम वड़े बना लेते हैं। इसके 2 मेथड्स हैं। एक में आप स्टफिंग दे सकते हैं किशमिश की, जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने किशमिश को अंदर स्टफ़ कर दिया है और उसे एक राउंड शेप का Vada बना लिया है। एंड सेकेंड मेथड is आप नॉर्मली वड़े को ऑयल में डाल के फ्राई कर सकते हैं, जैसे हम दाल के वड़े बनाते हैं। तो आपको जो भी मेथड पसंद हो आप वैसे वड़े रेडी कर सकते हैं। ऑयल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, मीडियम हॉट होना चाहिए। आप देख सकते हैं वड़े जब ऊपर आने लगे, इसका मतलब हमारा Vada जो है परफेक्ट बने हैं। आप देख सकते हैं कि लाइट गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब आप इसे निकाल लें। इस तरह से मैंने सारे वड़े रेडी कर लिए हैं। अब हम इसे पानी में डाल देंगे, जिससे कि ये बहुत ही परफेक्ट एंड सॉफ्ट हो जाएगा। एंड अगर आप हेल्थ कॉन्शियस हैं तो इस स्टेप आपके लिए और भी अच्छा है, because ये सारा ऑयल जो है पानी में रिमूव कर देता है। अब इस तरह से आप स्पून के हेल्प से या फिर हैंड के हेल्प से इसका पानी जो है एक्सेस वाटर रिमूव कर लें। ये देखिए, इस तरह से हम सारे वड़ों को जो है पानी इसका प्रेस करके निकाल लेंगे। अब चलिए जल्दी जल्दी से इसे हम सर्व कर लेते हैं। ये देखिए कितना जो है सॉफ्ट हो गया है। आप इसे पानी में 1 मिनट से ज़्यादा ना रखें, अदरवाइज़ ये टूट जाएंगे। सबसे पहले हम प्लेट में डाल देंगे हमारे वड़े। इसके बाद जो हमने फेंटा हुआ दही रखा था, शुगर एंड ज़ीरा पाउडर डाल के, हम उसे अच्छे से अच्छी क्वांटिटी में डाल लेंगे। अब Green chutney एंड इमली की चटनी आप डाल दीजिएगा, इससे बहुत ही बेहतरीन टेस्ट आता है।
आप इसमें कुछ स्पाइसेस ऐड कर सकते हैं, जैसे कि मैं अभी ऐड कर रही हूँ Chat masala powder, ज़ीरा powder and red chilli powder. आपको जो भी पसंद हो इसमें से आप कुछ भी डाल सकते हैं, पर ये सारी चीज़ें डालेंगे तो ये बहुत ही परफेक्ट और यम्मी सा टेस्ट देगा। Anardana डाल दिया है, बारीक Sev, और ये हमारा instantdahivada जिसे बनाने में only ten to fifteen minutes लगते हैं, बिल्कुल रेडी है। आप देख सकते हैं ये अंदर से भी कितना ज़्यादा स्पॉन्जी है, सॉफ्ट है, जैसे हमारे दाल के वड़े बनते हैं बिल्कुल वैसा ही टेस्ट है। आप प्लीज़ इसे ट्राई करिएगा, रेसिपी अच्छी लगे तो कमेंट करिएगा, शेयर एंड सब्सक्राइब करिएगा। Thank you so much, bye bye.